सर नेक्स सेक्शन है हमारा कैपिटल एसिट के अंदर यहाँ पे सबसे पहली बात जो यह लेंड जमीन है अगर हम इसे बेचेंगे पहले तो यह बताईए क्या यह कैपिटल एसिट है के नहीं है यह जो मैं लेंड बना रहा हूं क्या यह कैपिटल एसिट्स है या नहीं है तो बड़ी बेसिक सी बात है सर यह कैपिटल एसिट्स है है ना कैपिटल एसिट्स तो नई residential house नहीं मैं capital assets की बात करता हूँ capital assets की definition में क्या कहता है immovable property हुआ तो sir वो तो है ही अब ये capital assets दो तरीके का यहाँ पे हो सकता है या तो ये सिर्फ जमीन है या फिर यहाँ पे खेती यानि agriculture activity हो रहा है अगर यहाँ पे agriculture activity हो रहा है तो दो जगे हो सकता है ये खेती या तो आपके रूलर एरिये में हो सकता है या अर्बन एरिये में या तो गाओं में हो सकता है या तो शहर में हो सकता है या तो रूलर एरिये में होगा या अर्बन एरिये में अगर मैं Ruler एरिये की बात करूँ Rural एरीये की बात करूँ और Urban एरीये की Sir, Rural और Urban में क्या definition है? डिफरेंस है Sir? अभी पता चल जाएगा सरकार ने अगर इस पर खेती कर रहे हो दो Sabbathल हो गार सिर्फ आप इस पर खेती कर रहे हो तो सरकार ने किसानों को न laten बहुत benefit दिया हुआ है, exemption बोला हुआ है कि आपसे हम इस बात पर tax नहीं लेंगे, इस बात पर नहीं लेंगे, आप खेती करिए, आप अपने आपको survival करिए, अच्छे सा रहिए, leaving standard बढ़ाईए, तो कहा गया जो गाउं में रहते हैं, उनसे हम tax नहीं लेंगे, तो सर जब tax न लेकिन उसमें agriculture land जो की rural area में है, वो include नहीं होगा, मैंने नीचे note में भी बताया था, यानि सर अरवन area वाला जो होगा, अरवन area वाला होगा, वो include होगा, अब सर रूरल area में कैसे पता चले, इसका पूरा दाइरा है, जब हम agriculture chapter करेंगे, तो वहाँ पे मैं पूरा sequence बताऊं कि आपके 10 km में mcd वाले आते हैं, population इतना होना चीए, 5 km में इतना है, 20 km में इतना है, वो पूरा है, अभी फिलाल इस chapter के अंदर आपको पता होना चीए, rural area का हमारा capital assets ही नहीं है, तो जब इसको बेचेंगे, तो capital gain भी नहीं लगेगा, यानि सर जब urban area में आपका capital assets हुआ तो क्या urban area में अगर आपका खेती कर रहे हो, तो क्या ये capital assets है, क्या ऐप बोलेंगे जब रहे हैं, शहर में कहाँ कहती होती है, मैं बता रहूँ, Delhi में होता है, किसी ने देखा है, Delhi में खेती होते हुँआ, बहुत जगे डेली के अंदर होता है खेती तो डेली के अंदर आप देखों यहां पर ऐसा इसलिए बोला गया क्योंकि बोला किसान के लिए इंकम माफ कर देते हैं और agriculture income बोलता है आप दो activity कर लो basic activity और subsequent activity यानि आप अगर खुदी खेती कर रहे हो और उसको फिर काट भी खुदी रहे हो तो आपका मान लेंगे अग्री कल्चर एक्टिविटी रूरल इरिये में किसान रूरल को बोला गया अर्वन को नहीं बोला गया अगर अर्वन को बोला होता तो पता चल रहा होता कि डेली के अंदर भी खेती है लोग बाग क्या करते घर बनाते घर के छट पे खेती करते और उस घर को बीच देते बोल देते ये मैं खेती कर रहा और ये जो मैं खेती कर रहा हूं ये हो गया हमारा एग्री कल्चर एक्टिविटी और एग्री कल्चर एक्टिविटी अगर सरकार ने माफ कर रखा है तो हमने इस पर टेक्स देना नहीं है उसे अर्वन वाले को बाहर नहीं करेंगे किसान ने बोला भाया ठीक है आप मेरी चालाकी को समझ गए हो आप इसे बाहर नहीं कर रहें इसके उपर टेक्सेबल लगाओगे लेकिन मैंने क्या करा है मेरे पास एक खेत है अब आपको पता है खेत जितना जादा बड़ा होगा ना आपका उतने अच्छे से आप खेती एक कर पाऊगे मेरे पास एक खेत है मैंने इस खेत को सोल्ड कर दिया और मैंने एक बड़ा ले लिया जहां पर मैं अच्छे से कर पाऊं अपनी सारी खेती एग्री कल्चर एक्टिविटी बड़े अच्छे से कर पाऊं तो अब मुझे क्या टेक्स ले लोगे मैंने ये पांच लेक्सिबल ले लोगे क्या मेरा परपस टेक्स कता माना नहीं है मानते हैं हम अर्बन लेकिन टेक्स में चैशी हां नहीं हैं हम भीचई लेते था तो में भीओ करतें तुम्हें भीजर लेंगे अर तो मुझते हो और गर्यखक लेंगे तो और अगर कोई भी th Creative क्टिशन क्या रखा गौर्मेंट ने कंडिशन देखिए आप 1961 से टेक्स बन रहा है तो 1961 से अब तक की चलाकी आपको पढ़नी है कंडिशन रखा गौर्मेंट ने बोला भाईया सबसे पहले एगरिकल्चर लेंड कौन सा है एगरिकल्चर लेंड उसको मानेंगे हम जिस पे आपने वर्क किया हुआ हो ऐसा नहीं कि आज ही आपने स्टार्ट किया एगरिकल्चर में नरसरी वगरा सब कुछ आ जाता है आपने आज ही स्टार्ट किया और बोलो agriculture land है, deduction ले लेंगे, ऐसा नहीं है agriculture का मतलब आपने इसके उपर खेती किया हो कम से कम दो साल इसका proof आपके पास होना चाहिए या तो आपने, या तो आपके मम्मी पापा ने, या आपके दादादी ने आपके परिवार वालों ने अगर इस जमीन पे खेती किया है, तब मानेंगे ये agriculture land है, पहला condition दूसरा, इस agriculture land को जो बेचोगे हमेशा long term होना चाहिए long term होगा, तभी हम आपको deduction देंगे, deduction देंगे, कैसे deduction मिलेगा तीसरा, सर आपको यहाँ पे जो खेत खरीदोगे तो आप फिर बोलोगे हमें टाइम चाहिए तो सर एक साल पहले खरीद लो planning के साथ और दो साल बाद construction तो करोगे नहीं खेती में तो उसके लिए आपको नहीं मिलेगा एक चीज और ध्यान रखना एक होता है dwelling house, dwelling house क्या होता है सर, agriculture में पढ़ेंगे dwelling house होता है खेत में आप देखोगे ने कई घर बना लेते हैं उस खेत की रखवाली करने के लिए तो उस घर को भी अगर कोई बेचता है तो वो agriculture house माना जाएगा अगर गाउं में बेचा जा रहा है तो capital gain से बाहर होता है उसे बोलते है dwelling house ठीक है condition number one जो जमीन बेच रहे हो दो साल तक आपने उस पे खेती किया हुआ हो और वो long term होना चाहिए एक साल पहले खरीदा हो अगर खरीदोगे तब deduction मिल जाएगा और दो साल बाद भी खरीदोगे तब भी आपको deduction मिल जाएगा सर घर कहां खरीदना है जो जमीन खरीदना है ना आपको आपकी इच्छा है खरीदना आपको agriculture land है टेक्स प्लैनिंग के लिए आप खरीदो रूरल वाला, यानि गाउं वाली जमीन खरीदो, ताकि फिर दुबारा जब कभी बेचो तो वो क्या हो जाए टेक्स फ्री, क्योंकि अगर मैंने गाउं वाली जमीन खरीद लिया, रूरल वाली जमीन खरीद लिया, तो वो capital assets नहीं ह जब मैं दुबारा बेचूँआ तो, शहर वाली अगर आप खरीदते हो, यानि आप कहीं भी खरीद सकते हो, या तो आप रूरल का खरीदो, या तो आप अर्वन का खरीदो, अगर आप शहर वाली खरीदोगे, तो condition लगा देंगे, तीन साल तक बेचना, अलाउट नहीं है यानि सारा का सारा कहानी लगबग लगबग पीछे वाला आ जाता है, बस यहाँ पे एक condition आ जाता है, वहाँ पे ऐसा नहीं तक है, उस घर में आपको इतने साल रहना है, यहाँ पे बस आगया आपको खेती करना है, वहाँ पे तब आपको exemption मिलेगा, यह कब मिलेगा, सर आपको agriculture land ही बेचना है और खरीदना भी क्या है, आपने बोला सर मैंने घर बेच दिया, घर बेच दिया 50 लाग का और एक खेत का मैंने जमीन खरीद लिया, agriculture land खरीद लिया 10 लाग का, सर चोवन भी में deduction दे दो ऐसा थोड़ी होगा, चोवन भी कहता है आपका बेचना भी क् और खरीदना भी क्या है agriculture land तब जाके आपको इसका deduction मिलेगा समझ मैं ही बात आपको क्या condition है फटाफट देखे condition number one उस जमीन जो होना चाहिए दो साल आपके खेती होनी चाहिए कौन करेगा सर मम्मी पापा आप कर लो अधाध अधाधी कर ले इसके बाद आपको वो बेचना है long term होना चाहिए यानि 24 महिने के बाद बेचा हुआ होना चाहिए खरीदना क्या है agriculture land ही खरीदना है कहाँ पर खरीदना है सर या अर्बन में खरीदो रूरल में यह आपकी इच्छा है लेकिन खरीदने के लिए एक साल पहले वाला भी चलेगा same year भी चलेगा दो साल बाद वाला भी चलेगा और दो साल बाद वाले के लिए आप पैसे को जमा करवा दो कहाँ capital gain deposit account के अंदर आप जमा करवा दीजिए उसको सर इसके बाद अगर आपने agriculture land रूरर एरिये में खरीदा तो कोई दिक्कत नहीं बेच दो कोई taxable ही नहीं होगा अगर urban एरिये में खरीदा तो तीन साल तक hold करके रखना बेचना नहीं है तभी आपको deduction मिलने वाला है सर इसी सभी point को सर स्क्रीन पर twitter video disabled आ रहा है मैं एक बार refresh मार देता हूँ जिसके भी आ रहा है twitter video disabled अभी आ जोएगा ठीक सर इसके definition को मैंने क्या करा है अभी मैं पढ़ देता हूँ इस पर question नहीं ले रहा है सरिफ मैं इसको पढ़ देता हूँ क्या कहता है पढ़ते है कहता है sir who can claim individual or क्या करना है urban agriculture land आपका क्या कहता है because agriculture land not a capital sorry rural agriculture land capital assets ही नहीं है मैं इसको अलग से कर देता हूँ highlight highlight कर देते हैं तो शायद ज़्यादा दिखे यह लेगे कहता है sir urban agriculture आपको land ही क्या करना है transfer मतलब sold करना है sir urban सब्द का इस्तमाल इसलिए किया गया क्योंकि because rural agriculture land not a capital assets यह मैंने समझा दिया यहीं पर इसलिए सिर्फ urban सब्द का इस्तमाल किया गया sir क्या कितने time के बाद बेचना है agriculture land should be used by parents agriculture purpose at least two year before the transfer पुराने आपको किया हुआ होना चाहिए sir इसके बाद और क्या है और कहता है आपका कौन सा होना चाहिए sir long term और short term हाँ यहाँ पर मैं बताना भूल गे agriculture में आपको short term भी दिया गया है long term भी चलेगा और short term भी चलेगा sir यह बात है जो deduction long term भी चलेगा और short term भी चलेगा इसका ध्यान रखना मकान में क्या था सिर्फ long term यहाँ पर दोनों है long term और short term एक दो section है जो short term को allowed करता है जैसे कि एक हमारा short term को और कोन allowed करता है long term long term long term अभी देख लेगे बाद में आगले page पर है कहां पर है हाँ यह रहा तो बाद में देख लेगे पहले यह देखते है चलिए eligible sir eligibility का मतलब क्या है eligibility मतलब आपको क्या खरीदना है आपको weather in ruler area और urban area इसका line थोड़ा इदर shift हो गया था weather acquire यह पहले यह वाला पहले है weather acquire agriculture land in ruler area और urban area कहानी यह है थोड़ा सा वो न tabler form में गलत हो गया आगे पीछे समझ मैं तो वो समझ जाईएगा जो मैंने कटवा दिया था sir max period allowed investment sir within a two year from the date of transfer investment maximum period है एक साल पहले भी कर सकते हो आपका मैंने यहां लिखा नहीं है बाकी आपको मैं किताब में मिल जाएगा sir quantum amount same वही lower मिलेगा आपको क्या capital gain deposit में yes sir capital gain deposit में आप रख सकते हो तो यह था हमारा section number 54B बताईए इसमें कोई doubt provision में बताईए deduction के लिए मैं एक सवाल ले लूँ क्या करवा देते हैं एक सवाल यह अगली class में करेंगा सवाल रुख जाईए पहले इसको तो पढ़ लीजे कोई doubt है तो पूछ लीजे अभी तक क्या क्या हो गया capital gain में और देखें मैं revision करवा रहा हूँ उससे जादा आपकी responsibility बनती है कि आप revision करें इसको ठीक है उससे जादा आपकी responsibility बनेगी revision करें सबसे पहले क्या था सर capital assets capital gain हमीशा लगेगा किस पे capital assets पे सर बात अगर करें capital assets क्या होता है सर सभी तरीके का property को capital assets कहते है चाहे business से related हो non business लेकिन इसमें categorize कर दिया गया अगर वो movable है या immovable इmovable तो सारे के सारे assets क्या होते है capital assets होते है except बताए कौन सा जितने भी immovable property है सभी capital assets है except कौन सा assets छोड़के capital assets होता मूवेबल नहीं होता कि सवाल समझ में आ है मैंने बोला सारे immovable immovable मतलब land and building capital assets होते हैं एक assets ऐसा है जिसको छोड़ दिया गया है rural area का क्या agriculture land को छोड़ कर जो कि यहां consider मेंने बता या तो सार business के लिए use हो सकता है या फिर personal use हो सकता है अगर business की यूज के बात करें तो business में तो सभी capital gain है personal के अंदर कोई capital gain नहीं लगेगा लेकिन यहाँ exception है jewelry होगा तो लगेगा आपका archaeological collection है तो लगेगा sculpture है तो लगेगा drawing है तो लगेगा art है तो लगेगा painting है तो लग जाएगा आपका सर इसके बाद हमने क्या देखा capital assets समझ लिया सर capital assets होना चाहिए कौन से दो type के हमारे capital assets होते हैं यह transfer वाली point इतने important है नहीं तो सर capital यह मैंने definition बता दिया था आपको क्या क्या लगना है यहाँ पे भी note में देखे लिखा था capital letter does not include stock in trade, ruler agriculture land और यह सारे जो मैंने bond वगेरा यह सारी बाते हैं तो मैंने कोसिस करी है कि सारे सारे points ना छोटे से चार्ट में क्यूंकि बहुत बड़ा चप्टर है यह तो आप चार से तीन से चार पेज में पूरा चप्टर पूरा रिवाइस हो जाए practice तो आपके उपर करने की है सर capital assets कितने type का होता है या तो होगा short term किया तो होगा long term long term short term की definition मैंने section भी लिख दिया 42 और यह बनता है 29 के अंदर सर सिंपल सी बात है कैटेगराइस किया गया 12,24,36 12 महीने में कोई shares है और आपके bonds है कुछ 24 महीने में land and building है preferent share unlisted share है 36 महीने में बाकी बचा हुआ सभी को रख दिया गया है इसके बाद हमने क्या देखाता सर इसके बाद देखाता calculation कैसे होगा कुछ बच्चे पूछ रहते सर short term पे क्या indexation नहीं होता देखो यहां short term पे मैंने कहीं भी word नहीं लिखा है कि आपका cost of acquisition index यहां पे लिखा हुआ index cost of acquisition तो short term में indexation नहीं होगा long term के अंदर होगा कुछ एक ऐसे assets हैं जिसके ऊपर कभी भी indexation allowed नहीं है चाहे वो short term हो चाहे long term हो कौन कौन से सर कुछ depreciable assets जैसे plant and machinery और furniture कुछ debenture और bond सारे debenture और bond कभी भी long term नहीं होगा है हमें सर short term होगा और listed equity share पे indexation allowed नहीं है इसके नीचे की जानकारी हम बाद में देखेंगे और साथ के साथ इसके बाद क्या देखा था कुछ सवाल देखा था इसके अंदर हमने क्या देखा था सर हम normally capital gain यहाँ पे निकाल लेते हैं लेकिन अगर हमने घर को खरीदा हो 142001 से पहले तो हम market value consider करेंगे 142001 के वाला और indexation भी उसी दिन से लेंगे इस सवाल में क्या देखा था सर इस सवाल में हमने फिर से अगेन वही देखा था यहाँ पे अगर कोई भी property मिल जाता है आपको यहाँ पे gift वाला था शायद gift में तो आपको यहाँ पे cost of indexation किसका करते हो sir cost of indexation करते हो previous owner का ना कि जिस दिन gift मिला है उसका market value sir cost of improvement cost of improvement अगर 1901 से पहले का improvement है तो उसको ignore करते है 2001 वाले बाद को आप normal consider कर लेते हो तो कुछ सवाल हमने देख लिया था मेरे हिसाब से यह सारा point आपको याद होना चाहिए tips पे यहाँ तक clear है अगली class के अंदर sir क्या करने वाले हैं वो provision मैं बता देता हूँ next class के अंदर sir हम पढ़ने वाले जो हैं वो पढ़ने वाले हैं सर यह पूरा का पूरा 54 B 54 आपका D B तो होई गया D E C double E F G G A G B important कौन सा है sir हर बार 54 और 54 B repeated mode पे आया हुआ है exam के अंदर end time मतलब कि आता ही आता है लगबग आ जाता है बाकि ऐसा नहीं कह रहा है D important नहीं है हाँ लेकिन practical question में नहीं आता यह दोनों practical question में आ जाता है कुछ section और भी देखेंगे अगली class के अंदर यह section जैसे ही खतम कर लेंगे हम फिर हमारा section 45 की कुछ series रह जाती है वो कर लेंगे special case से कुछ उसके बाद फिर capital gain के हम practical बड़े बड़े सवाल कर पाएंगे ठीक है और फिर मिलते हैं चलिए अब बताइए किसी का कोई doubt है तो कर दो